यह जो टॉपिक अब हम पढ़ने वाले है ना नोन टेक्सेशन परसन से मतलब जिसको टेक्स की नॉलेज नहीं है या मतलब जो जिसने भी तक नहीं पढ़ा है इन चीजों के लिए वो परसन इतना ज्यादा गंफ्यूज होता है इन चीजों में बहुत जादा वो समझ में नह यह हो सकता है आपको पता हो नहीं पता होगा तो भी समझ लेंगे तो अब तक क्या होगा आप गूगल पर कुछ भी सर्च करेंगे ना आप क्या सर्च करेंगे जैसे ना टेक्स रेट के स्लैब सर्च करने है आपने कि टेक्स रेट के स्लैब सर्च करने है कोई भी आपने य 2021, अब दिक्कत हो जाएगी, दिक्कत क्या होगी, वहां पे आपको पता कभी तो assessment ये लिखायेगा, कभी financial year लिखायेगा, कभी ay लिखायोगा, कभी fy लिखायोगा, आप डिफ्रेंसी नहीं कर पाओगे, assessment year 2020-2021 का मतलब हो गया, आप 2019-2020 की detail निकाल रहे हो, एक साल पहले की detail निकाल रहे हो, तो ये हमारे लिए क्या हो जाता है, confusion का पार्ट हो जाता है, जब income tax की return आती है, बहुत बार होता है, client आते हैं, तो मैं उनसे पूछता हूँ कि आपने जैसे last return कभी फाइल होगी है, एक मिनट मैं देखता हो न अभी, वो अपने क्या करते हैं, paper निकालते ह उसमें देखा, कहने लगी कि सर इसमें ना return जोया है ना, मेरी, जैसे अभी मान की सलते हैं, आज मैंने कहा, जून का time कहलेता हूँ, ठीक है, जून 2021, ये 20 बोल दो, कुछी बोल दो, जून 2020, ठीक है, आज person आया, मैंने उनसे पूछे, मैंने का, आपकी last return कभ है, वो देखन अभी तो जून 2020 सेल रहा है, 2020 तक की return कैसे, जो कमाएं नहीं, उसके उपर आपने return कैसे file कर दी, 2021 का मतलब, मार्च 2021 तो आप file करोगे, अभी income earn करोगे, तो समझ में आ जाता है कि वह गलत देख रहा है, तो वहाँ पे क्या होता है, assessment year लिखा होता है, और assessment year का मतलब, एक साल पहले की actual return हो रही है, अब confuse मत करो, बताओ, किस में कौनस का क्या मतलब होता है, देखो, एक होता है मेरा assessment year, एक होता है financial year, पहले में बात करते है financial year की, financial year मतलब हो गया, मेरा normal year, ठीक है, मतलब, जिस time period की actual में मैं बात कर रहा हूँ, वो मेरा क्या हो गया, financial year हो गया, note करना ह मैं कहो तो यहां पर लिख दूँ ऐसे लिखने की कोई जरूरत नहीं है मैं और अली बता जाते हूं आपको दियान से समिदना कोई सब्सक्राइब ले ले लेते हैं 1920 ले ले लेते हैं so 1920 के अगर मैं बात कर रहा हूं so इसमें मैंने अपसे क्या कहा है कि मैं एक अपरेल से लेकर 31 मार्च जो भी हमारे येर चलता है स्कूल वाला येर चलता है अकाउंटिंग येर चलता है मैं जैसे स्कूल का सेशन चलता है अपरेल से मार्च तो सारी अकाउंटिंग सिस्टम हमारा ऐसी चलता है भी तो इस वाले में सिस्टम में क्या होगा जैसे ही मैं कहूँगा अप्रेल तो अप्रेल कब से बात करूँगा 1st April 2019 और फिनिश कब होगा 31st March 2020 अगले साल खतम होगा तब ही तो जाकि एक साल पूरा हुआ तो 1st April 2019 से लेकर 31st March 2020 20 सग मेरा क्या चलेगा पूरा का पूरा 1 year चलेगा ये इस साल जो मैंने income earned करी है मैं उसकी return file कर रहा हूँ मैंने 1st April से लेकर 31st March 2020 जो भी earned कर रहा है मैं उसकी return file कर रहा हूँ तो ये जो return जा रही है ना फोन से financial year की जा रही है ये financial year जा रही है 2019-20 मतलब जड मैंने earned कर रहा है actual उसी की बात कर रहा हूँ actual उसी की बात कर रहा हूँ कि ठीक है भई 1 April 2019 से लेकर 31st March 2020 तक यानि कि इसी period को मैं क्या कह रहा हूँ financial year तो ये financial year मतलब actual year है assessment year assessment year होता है जिस year में आप उसका assess कर रहे हो check कर रहे हो जब आपकी income होती है न वो अगले साल check होती है बात समय मारी है 31st March तक तक तो आप कमाई रहे भी कमाने में दीजी थे उसमें calculate कब करते है फुरसद ही नहीं मेले 31st March की शाम को ठक हार के office से पसीने भाते हुए आए अब जब रात को आए तो अब रात को तहीं मत नहीं थी ना तो अगले दिन जाके आपने देखा है सिफ ऐसी example दे रहो so next year आपने देखा जब next day देखा तो देखा रहे भाई यह तो मेरा नया साल आ गया so क्या हुआ पिछले साल का हिसाब अगले साल करते हैं पिछले साल के लास्ट मुमेंट तक रात बारा बचे तक तक हम काम करने में भी जीते हैं earning करने में भी जीते so simple simple language में समझो कि जो आप कमाते हो जिस time period में जिस year में आप पॉइंट करते हो उसका assessment अगले साल होता है same आपके school का system है board exam समझ लो याद होंगे जो senior देख रहे होंगे अपने याद आ रही होगी board exam की time की so board exam में कैसा होता था board exam में ही रहता था ठीक है अपरेल में session स्टार्ट हुआ मार्च में finish होगे और उसका result आथा था अगले year में ठीक है जैसे अपरेल के बाद में और जून के बीच में result आथा था same system यहाँ पे यह पूरा board exam ही है so इन्होंने का पूरे साल की मेनस जितना आपने कमाया अपरेल से लेका मार्च तक तो यह तो आपका session होगा कौन सा financial year और जब उसका assessment होगा जब आप return file करोगे जब आपका सिसाब होगा वो कहलाता है assessment year तो जब भी अपसे assessment year पढ़ोगे assessment year लिखा है 21 तो मतलब समझ जाओ कि भाई इसको छोड़े एक साल पीछे चलो यानि 19-20 की income की वाद कर रहा है clear हुआ done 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 okay तो यहाँ पर क्या लिखा है assessment year 12 months commencing 1st April of every day every year आना था थोड़ा सा correction कर ले ना कोई दिखते तो assessment year का मतलब है 12 months commencing 1st April every year हर साल के 1st April से जो मेरा time स्टार्ट हो रहा है उसको assessment year करता हूँ तो यह technical language है यहाँ से clear नहीं हो रहा है अपना जो मैंने बोला है ना वीडियो के बाद उसको यह भी बीच में पॉज कर रहे है पूरा note down कर ले ना example समें और लिख ले ना यह 12th के board exam है मेरे यह 10th के board exam है ठीक है ना उसमें भी क्या होता है result हमारा जून के आसपास है clear so assessment आने वाला साल मतलब जिस साल में मैं return file कर रहा हूँ जिस year की file कर रहा हूँ वो क्या है मेरा financial year अब previous year हो जाता है previous year ना financial year prior to assessment year तो previous year financial year ही होता है normally previous year मतलब पिछला साल अब पिछले साल की दो बात समझो ना मैं return file कर रहा हूँ मैं प्रिवियस यर मतलब पिछले साल और पिछला साल क्या है मेरा वो तो फानेशल यर है क्योंकि इस साल कि तो रिटन कर रहा हूँ और मैं पहले की कभी कि प्रिवियस यर बोल रहा हूँ मैंने का प्रिवियस यर और कौन सा मेरा फानेशल यर तो मैं पहले से पहले की कर रहा हूँ, यह मैं कह रहा हूँ, प्रिविए से पहले की कर रहा हूँ, यह मैं कह रहा हूँ, प्रिविए से पहले की कर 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 रहा हूँ, तो जब मैं जिस स्टियर के कर रहा हूँ, वो मेरा क्या है, पालेशलिया इससे easy language मुझे नहीं लगता है, हो सकती है और इसमें मैंने इतना जाने मेहनत कि हूँ बार बार repeat कर रहा है क्योंकि बात तक भी confusion हो जाता है hopefully, अब आपको अच्छे से clear होगा देख रहे हो ना, कैसे इतना है, मतलब एक topic को मैंने इतना ही depth cover कर दिया और video मेरी कितनी बनी है, 8 minutes की so that's why, प्रा निकर तरीका है, मतलब अब इसमें मैंने लिखके कुछ time waste नहीं कर रहा है वो सब चीज है, तो crux, time आपकी है, time is money, ठीक है ना तो आपके वो save होना चाहिए, आपको अगर मैं कहूँ ना, कि आप इसको बहुत speedily cover करना चाहते हो सीखना सब चाहते हो, लेकिन time नहीं देना चाहते हो, तो यह course तब भी आपके लिए perfect है ठीक है?